हमारा पहलो ओडर आ चुका है यह मेरे बच्चे की नोडल सा चुके है कि कुट्टे विल्ले के लिए दो को छोड़ दो कि नमस्कार दोस्तों मेरे यूटूम मंचपाप का स्वागत है दोस्तों आज हम खाने पीने के लिए भार जा रहे हैं चुकि दोस्ता आज हमारी अनिवर्सरी है और अनिवर्सरी के दिन खाना पीना घुमना फिरना सब हम भार करते हैं घर के सारे के सारे काम लिप्टा दिये हैं चुकि अनिवर्सरी थी इसलिए आज मैंने शुट्टी भी ले ले थी ताकि मैं पूरा पूरा टाइम अपनी वाइफ को दे सकूँ चूंकि दोस्ता आपको पीछे से मेरे बच्चों की आवाज आई रही होगी वे बच्चों ने आफ़त मचानी शुरू कर दिये इसलिए काने पीने के लिए सेक्टर निज्टिस क्लास रेस्टोरेंट जाएंगे और एनिवर्सरी को बहार सेलिब्रेट करेंगे बच्चों ने लैड जला दिया बच्चों के यह काम होते हैं करें और दोनों प्यारे प्यारे बच्चे हमें परसान करने में सारी की सारी हदे बार कर देते हैं हमारे घाड़े पेड़के अंदर पेड़े की नीचे खड़ी खड़ी हो गई है कि यह दोस्तों हमारा घर है लॉन फूलर पर हम दोस्तों रहते हैं आज दोस्तों हम कि चंडी गड़ सेक्टर उन्यूस के लाज रेस्टोरेंट की तरफ जा रहे हैं हाँ बेटा किस नहीं कर रहे बेटा कि अधika दोस्तों यह जो रेस्टोरेंट है यह बहुती बढ़या रेस्टोरेंट है इस पीड़ एंच्षबिए आने के लिए जा रहे हैं और आपको भी दिखाएंगे किस तरह इसके प्रांज हैं क्या उसके रएटा है सारे कि सारी चीजे हम वहां जाकर देखेंगे, गाड़ी का सीसा दोस्तों गंदा हो गया है, इस वज़े थोड़ा सम साफ कर लेते हैं, अब तेजी से हम लोग रेस्टूरेंट की तरफ जा रहे हैं कि अब तेजी से हम दो क्या दोस्तों चुक्त कर दोस्तों यह आपका दोस्तों जाब लेफ्ट में दिख रहे हैं, यह किलास रेस्टूरेंट है और यह जो है, यह केलास रेस्टोरेंट के पास पारकिंग है, अब हम अपनी गाड़ी को यहां पारकिंग में लगा देंगे, लगके लिए हमें एक पारकिंग खाली मिल गई है, और अब हम रेस्टोरेंट की तरफ जाएंगे, खाना खाने जा रहे हो, अब हम तेजी से रेस् प्राइब करेंगे इसके चलो बटा ममी बाद चलो खुद को समवालो बच्चो को समवालो सबसे केड़ा काम है बच्चे चोटे हो और आप आउटिंग डिनर के लिए बाहर जाते हैं तो बहुत जादा दिक्कत होती है क्योंकि बच्चे पहले पकड़ के रखो उसके बाद ब पकड़ के रखो अबना अब में बहुत है आदा टिपिकल टास्क है लेकिन दोस्तो कुछ ओकेशन्स ऐसे होते हैं कि उनमें बच्चों के साथ परिवार के साथ भार जाना ही चाहिए और उसको एंजॉई भी करना चाहिए क्योंकि ये दिन रोज रोज नहीं आते साल में ए और हमारे जीवन को अच्छी अच्छी मेंबोरी के साथ भर देती हैं क्योंकि दोस्तों इंसान पैसा इन ही सब चीजों के लिए कमाता है दोस्तों अभी हमने रिसेंटली अपना एक बच्चों के लिए वेज नोडल और अपने लिए एक छोले बुट्रे ओडर कर दिये हैं दोस्तों आपके छोले बुट्रे तो बहुत जादा फेमस हैं और आज हम इनके नोडल स्ट्राइगे और आपको बताएंगे कि क्लास रे निटेंस रहेंगी हम आपको अपोडइली बताते रहेंगे अब दोस्तों के लास होडल के मेनु देख सकते हैं इनका जो यह के लास रेस्टोरेंट है वह उननीस सो अथावन से है और यह सेक्टर उनीस में पड़ता है अब हम दोस्तों प्यूर वेज रेष्टोरेंट है आ बहुत ही जादा मिनिमम रेट हैं और हर किसी की पोकिट के फ्रेंडली दोस्ते इनके प्रैसी जो देख सकते हैं बहुत ही बढ़ी है इनका मैन्यूर रेट कार्ड है और बहुत ही अच्छा यह रेस्टोरेंट है अब बच्चों ने दोस्तों हमारी जिंदे के खराब कर रखी है जैसा हमेशा करते हैं यह देख सकते हैं बहुत यहादा मिनिमूम प्राइस हैं यहां पर सबके हिसाब से वोकिर फ्रेंटी सब बहुत बढ़िया है दोस्ते इनका जो रेट मेन्यू चार्ट है कि देख सकते हैं दोस्तों इनकी थाली थूली के अप्राइज एक सो तीस उर्पे की दोस्ते इनकी थाली है थाली में दाल मिक्स वेज राइता राइस सलाद एक नान और दो अचा भी गया वह दुड़े होई है अब दोस्तों हमारा पहला ओडर आ चुका है यह चना भुटूर आप देख सकते हैं कि अच्छा लग रहा है और विया हमारे बेटे के भूम में पानी आ गया है और हमारे तुरस तो आई गया है पानी कि ऑदियां कि अब ड्योडू और हमारे गुडिया है चैना के भी पूर वह टोड़ी में अपने कैम्रे को एम लैप्स मोड डाल दिया है जिसकी वजह से हम बहुत तेजी से मोमेंट कर रहे हैं, बहुत तेजी तेजी से खा रहे हैं, आपको थोड़ी से हसी भी आ जाएगी, हमें ऐसा खाते हुए देखकर, तो दोस्तों हम जल्दी से अपना खाना खतम करते हैं, और फिर अपनी एंडिवरस्ट्री के अगले घंति हिएगे और फ्रस्थान करते हैं, तो तो दोस्तों मैं अब देखिए कि जबना तेजी से खाना खा रहा हूं और तेजी से नहीं खाऊंगा तो मेरी बीवी ज्यादा खाना खाजाएगी और मुझे कम खाना में लेगा, इसलिए जल्द्द्री में खाऊंगा जिससे मैं अब मेरे बच्चों के नूडल्स आ चुके हैं लेकिन बच्चों से ज्यादा मुझे नूडल्स पसंद है इसलिए अब मैं छोले बुटरे साइट कर दूंगा और अपने बच्चों के नूडल्स पिल जाओंगा दोस्तों यह सब चीजे मजा कर रहा हूं जब इनसान अपनी फैमिली को बहुत ज़्यादा प्यार करता है तो दोस्तों खुद भुगा रहा रहा ले था है लेकिन अपने बच्चों को अपने बच्चों को कभी भुकर रहने नहीं दे सकते पती पतनी का संबन्द और मा बच्चे का संबन्द बिलकुल वैसा ही संबन्द है जैसा धूब का और क्रिशी का जो धूब ना हो तो जिस तरह क्रिशी नहीं हो सकती पोधे नहीं हो सकते उसी तरह है अगर जो पती पतनी के बीच प्यार ना हो तो उनका संबन्द लंबा चल नहीं सकता वो एक एनिवरिसरी किया दोस्तों जीवन में एक दिन साथ नहीं बिता सकते और दोस्तों बिताना भी नहीं चाहिए क्योंकि पती पतनी का संबंद में अगर प्यार है तो ही वो संबंद मदूर है जैसे दोस्तों हमारी साधी के पांस साल हो चुके हैं लेकिन इन पांच साल लों का हमें आज तक पता ही नहीं लगा है कब पांच साल गुजर गए और कब हम दो बच्चों के माता पिता बन गए उम्मिद करता हूं दोस्तों इश्वर की करपा इसी तरह हम दोनों पर बने रहेगी और हम अपने जीवन में ऐसी अनियकों अनियक अनिवर्स्र बनाएंगे और अपने बच्चों के लिए अपने परिवार के लिए एक इंस्पिरेशन बनेंगे क्योंकि हमारे परिवार की सबसे बड़ी एक्चा तके वाली है कि हम खुश रह सकें और दोस्तों उसी को हम पुरा करने का पूरा प्रयास कर रहे हैं और अच्छे से रह रह हैं इसलिए दोस्तों पती पतनी को बहुत जादा प्यार से रहना चाहिए एक दूसरे का संबान करना चाहिए एक दूसरे की बातों को मानना चाहिए साथे साथ दोस्तों पती पतनी को कभी भी एक दूसरे को नीचा नहीं दिखाना चाहिए ना ही एक दूसरे से अपने पर कुछ कहना चाहिए क्योंकि अगर आप प sécurवार को बीच ने आते हैं तो दोस्तों कहीं ना कहीं संबंध करा बोना सुरू हो जाते हैं हमों कि भीकडím प्रिवार को लेकर कोई विवाद नहीं हुआ जो कि ने अपना खाना लोग फिनिश कर लिया है कुट्टे बिल्ली के लिए दो को छोड़ दो अच्छा ने खाना वन ने डालते भी या मैं कहानो के सारा साफ कर गई कुट्टे बिल्ली के लिए भी छोड़ देती अच्छा जितने पैसे अपने इतने पैसे ने करें इतने पैसे मिल जाएंगे और नहीं पता हुआ है यह यह वी जाएंगे जो जो बाहर साथ तरह आएंगे अच्छा ने प्रेटर प्रेंगे अच्छा जो अच्छा आएंगे कर दो दोस्तों मैंने अपनी बीवी को 500 रुपे दिये थे उसने बज़े 260 रुपे वापस किये अब पता नहीं दोस्तों उसने कितनी तो टीप दी और कितना बिलाया कुल मिला के दोस्तों 240 रुपे खर्च हुए जिसमें से नूडल्स का रेट तो बता 102 रुपे बाकी शोयले कितने के पता नहीं मेरी वाइब दोस्तों थोड़ी दिलदार है और वह हमेसा टिप वगएरा जुरूर देती है तो आप देख सकते हैं यहां पर आपको मिठाईया पनीर और जिस तरह भी आपके डिरी प्रोड़क्ट की रिक्वार्मेंट है वो सारे के सारे डिरी प्रोड स्ट है कितनी जबर्दस्त इन्होंने वाल सेलिंग लगाई भी है कितने बढ़िया इनके जूमर लगे हैं और सेतिंग अरेज्मेंट तो दोस्ते आप पूछे इमत बहुती जबर्दस्त शीडिंग अरेज्मेंट है साते साथ दोस्तों आप इस रेस्टून के अंदर अपन जोरे बुटरे और नुडल्स खाये दोस्तों खाने की क्वालिटी बहुत यादा जवादस थी खाने में बहुत यादा मजा आया सबसे बड़े बास अच्छी वात थी दोस्तों यहाँ पर सर्विस बहुत अच्छी थी और इस्टेंट सब कुछ गर्मा गरम मिल रहा था जो क भी सारी बाती बिल्कुल सही निकली और छोले बुट रहे वह नोडल करचे इस दोनों लाजवाब के दोस्तों आपको रिकमेंट करूंगा अगर कभी भी आप उन्निस आते हैं तो आप सेक्टर उनिस इस इस केलाज रेस्टोरेंट जरूरूरा है यह 1958 से स्टैबलिश रेस दोस्तों अब हम केलाज रेस्टोरेंट के बाहर आ गए हैं आप देख सकते हैं कि केलाज रेस्टोरेंट भाहर छोले बुट रहे व टिक की के स्टोल भी लगाता है साथ में दोस्तो एक यहां पे लसी का भी काउंटर है आप देख सकते हैं केलास 19 इसका पूरा नाम है और भार का यह आप नजारा देख सकते हैं यह रोड जो है यह चंडिगर सेक्टर 19 की तरफ जाती है और अपोजिट डिरेक्शन में दोस्तो यह रोड सेक्टर 27-28 की तरफ जाती है और दोस्तो यह पूरी के पूरा शोरूम वरी बेल्ट है और यह देख सकते हैं सिंस 1958 के लास रेस्टोरेंट ब्री इसके बाज़ों में दोस्तो एक लिकर शोप है और यहां पर यह खाना बेना खागे हुए है चोड़े होए हैं बरने के बाद खुश हो रही है क्य है तो हमारी एनिवर्सरी उपर से दोस्तों खाना घर में बनाना नहीं पड़ा पार जाके खाना खा लिया तो दोस्तों महिलाओ को तो ऐसे भी दोस्तों कोई छुटी नहीं होती कम से कम इन ओकेशन के नाम पर एक छुटी मिल जाती है और वह भी थोड़ा एंजॉइ कर ले करेंगे और सुखना लेक पर अपनी थोड़ी वीडियो सुटिंग करेंगे और सुखना लोग को एक्स्प्लोर करेंगे और आपको दिखाएंगे सुखना लेक पर किस तरह का माहल होता है पिछले दोस्तों सुखना लेक की तरफ मूग करते हैं कि चलो अब दोस्तों हमने अ यहां के रांडो बाउट है और बहुती जादा गने आपे पेड़ है और चंडी गड़ अपने आप में दोस्तों पेड़ो से गिरा हुआ एक शहर है आप इसको मिनी जंगल भी कह सकते हैं बहुती बहतरी यह जगा है अब दोस्तों अपने कलोनी में आ गए है दोस्तों बच् आपको रच्जपल कर देखने के लिए मिल जाएगा गवर्नर हाउस के साथ साथ आपको यहां पे एडवाइजर टूच अडिका अडिकर अडिकर्म जारी भी रहते हैं यह दोस्तों आप देख सकते हैं यह हम सुखना लेक के तरफ जा रहे हैं रोड बिलकुल चका चक हैं दौनों तरफ दोस्तों बहुत घने पेड़ हैं प्लस चलने के लिए फुत पात हैं ग्रिन वैल्ट जबर्दस्त है यह दोस्तों आप लेफ्ट रैट में देख रहे हैं यह दोस्तों गोल्फ कलब हैं यहाँ जो चंडिpflicht के मेंबर हैं वो यहाँ लोग यहाँ पे गोल्फ सूरत नजारा प्रोवाइट करता है और यहां पर आने के बाद दोस्तों आप एक अलगी सुख की अनुभूती लेते हैं अब दोस्तों यह जो आप देख रहे हैं राइट की तरफ जो लोग मुड़ गए हैं यहां पर कृष्णगड एक गाउं पड़ता है यह चन्निगड का पिंड है और अब हम स्टेट बढ़ चुके हैं और यह जो आप राइट में जाल देख रहे हैं दोस्तों गुल्फ कलब का जाल है यहां पर लोग गुल्फ सीखने के लिए प्रैक्टिस करने के लिए आते हैं और यह दोस्तों सुखना लेक की पारकिंग है दोस्तों हुआ है दोस्तों बड़ी बुस्किल से इनको सेट किया है और अपनी रिकोर्डिंग शुरू किया है अब हम आपको लेक के कुछ खुबसूरत नजारे दिखाएंगे दोस्तों अब हम सुखना लेक आ गए हैं और यह हमारी एनिवर्सरी का दूसरा देस्टिनिशन है वैसे मेरी वाइप मुझे फ्लाइंग किस दे रही है जैसे कि फ्लाइंग सोट है उसके हिसाब से दोस्तों आप देख सकते हैं जील का कितना सुंदर नजारा यहां देखने को मिल रहा है यही चीज दोस्तों चंडीगड़ को बहुत खास बना देती है क्योंकि दोस्तों महापे आपके हर मोसम के हिसाब से घूमने के प्लेशिस एविलेबल हैं पाक्स के बाद की जाए दोस्तों एक से एक पाक्स हैं जील के बाद की जाए तो दोस्तों यह सुक्रण जील है जो की बहुती उंदा नजारा प्रस्तुत करती है देख सकते हैं दोस्तों यह हमारा ड्रोन श शोट देखने के लिए मिलते हैं यह आप देख सकते हैं दोस्तों यह जो सुपना लेख है यह पूरी तरह से मैनमेड है यह प्रकरतिक नहीं है इसको चंडीगड अमिनिस्टिशन ने और चंडीगड के शान की रूप में चंडीगड की पेचान की रूप में खुद को इस्टैबलिश कर चुका है आप देख सकते हैं दोस्तों इसांदर नजारा कितना प्यारा लग रहा है और यह एक और शोट मैंने अपनी वाइफ का स्काइस्वर टाइप लिया है इसमें हम ड्रोन को थोड़ा शाही आप कर रहे हैं चूप की दोस्तों यह पे पै पुलिस वा लोग का प्रेशर रहता है वो ड्रोन शोट के लिए मना करते हैं इसलिए दोस्तों बोध ही नीची लेवल पर हम लोग ड्रोन की फ्लाइंग कर रहे हैं अवराल दोस्तों यह जो नजारा है यह देखते ही बनता है और आँखों को बहुत उंदा नजारा देता है और मन को मंत्रमुग्द कर देता है यह देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर लोग वाक करने के लिए आते हैं कुछ लोग दोस्तों हमारी तरह शुटिंग करने के लिए आते हैं और कुछ लोग दोस्तों यहाँ पर एक्सरसाइज बगरा करने के लिए आते हैं और आल दोस्तों यह जो सुकना लेख है यह सभी की requirement को पूरा करता है हर एज ग्रूप के हिसाब से यह फुद को manage करता है या फिर कहें कि यह हर एक एज ग्रूप के हिसाब से इस सुकना लेख का निर्मान किया गया है अब यह आप देख सकते हैं यह अमारा running short है और इस short में दोस्तों बहुत ही प्यारी वीडियो बनती है जैसे कि आपको दिख पी रही होगी यह कितना प्यारा हमने short लिया है अब हमारा हवा साथ दे रही है और यह देखिए चुन्नी वाला सीन कितना प्यारा लग रहा है बिल्कुल cinematic video है cinematic scene है और हम जैसे छोटे छोटे एकुपमेंट्स के माद्यम से हम जैसे छोटे लेवल के यूट्यूबर्स या फोटोगराफर कह लें वो इस तरह के short create करने के कोशिश करते हैं ताकि आपके लिए बहुती प्यारा बहुती beautiful नजारा create कर सके यह आप देख सकते हैं couple short एक हमारे लिए ताली बजा रही है और हमारी बीटी बहुत हो रही है दोस्तों आज शूट करते करते अधिरा हो गया अब बहुत सारे शूट तो हम लहीं नहीं पाए कि बच्चों के साथ हमें time का पता ही नहीं लग पाया लेकिन दोस्तों काफी अच्छे short हम ले चुके हैं ज pięyannabrад Tag04 एक सबुके पर तेटाम से फिरए और फीर हम डिनर के लिए बाहर होटल जाएंगे यह दोस्तों रोटेशन रोटेशन शोट केके माई लवली वाइफ और इसी के साथ दोस्तो अब हम अपना केक काटेंगे अब दोस्तो हमारा केक हमारे सामने आ चुका है यह आप देख सकते हैं यह दोस्तो चौकलेट विद वैनिला फ्लेवर केक है चुकि दोस्तो हमें वैनिला फ्लेवर बहुत जादा पसंद है इसलिए हम यह वाला केक लेक आये थे आप दे तो हमारा केक कटने के लिए तियार है हमसे ज्यादा हमारे बच्चे उतावले और रखे हैं दोस्तों बस कैसे कैसे हमने इन बच्चों को रोग रखा है ना हमें पता है बीच में लाइड भी भाग गई थी और फिर दोस्तों हमने इसको बहुत ही चलागी से छुपा के रखा अब देख सकते हैं मेरी गुडिया भी और दोनों केक को देखे बावल ले जा रहे हैं तो चलिए दोस्तों केक को काटते हैं और अपनी एनिवरसरी को अच्छे से से सलिबिरेट करते हैं अब आपको दिखा जाता है और दोस्तों केक को दाय माय से दोस्तों काटना सुरू कर चुके हैं एक कट तो दोस्तों यह रहा दोस्तों एक कट यह रहा और दोस्तों यह देखो चोकलेट भी खा गया दी और दोस्तों यह कट देख सकते हो दोस्तों कितने जागे इन्होंने हाथ मार दिया तो चलो दोस्तों बच्चों को इंतजार ना कराते हुए अब हम फाइनली अपने केको काटी देते हैं गुडिया बस करो बटाओ बैठो चलो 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 गए माचे जो लो अभी जलाओ चलो आतमे लेक बड़ माचे जलो माचे जलो माचे जलो हुपीबर्टे कि तो कि खीपटे लो कि अधैया माचे जलो मुझा जया मुझा चलो चलो जोचो अब दोस्त बुत पहलो अब दोस्त दोस्ते जा रहे हैं दोस्तों यह उम्हारी साथे की पांचुछ साल वे साज़ा है जोड़ीं हात रखो बेटा हां के इस परशान के आप रहे हूं है इस ऐसे को कि बच्चोंन पुंद आप यह रखते हैं यह लोग पापा काथ पापा काथ वह तो फाइनली दोस्तो फाइनली हमारा केक कट चुका है और हमने इसे के साथ अपनी साधे के पांस साल कंप्रीट कर दिया है दोस्तों बस आप लोग का इसी तरह हम पर अशिरवाद बना रहा है और हम इसी तरह अपनी साधे की हर साल दर साल सालगीरा बनाते रहे यहीं दोस्तों आपसे आशा है मनोकामना है और दोस्तों हम उमेड करेंगे आप हम लोगों दुआ करतेंगे अपना आशिक बात देंगे दोस्तों अब हम डिनर के लिए तवा रेस्टोरेंट बोच चुके हैं दोस्तों यह भोती रेस्टोरेंट है और यहां पर आप चार सो पांट सो रुपे में दो बंदों के साथ डिनर और लंच का मज़ा दे सकते हैं दोस्तों इसके अंदर हम एंटर कर चुके हैं और आप देख सकते हैं दोस्तों इसका इंटीरियर केतना जादा सुन्दर है और लाइटिंग अर्रेज्मेंट भी दोस्तों बहुत ही ज्यादा प्यारा है इसरे बढ़ते हैं चलो इसरे बढ़ते हैं इस अ हमें बैठावी यहां पर आ जो यहां पर आजो बड़ी आँ बेटा मुम्मे के पास बड़ी अच्छा रेश्ट्रेंट बनाया ना परिती बड़ी जो गुट्डू बड़ी को खाओ को आपको को खाओ कि आप क्या खाओ कि आपको कि जी यह दो आज अपने एनिवर्सरी का अंतिम पड़ा पर आचुके हैं अब गी आए हैं अब आए हैं सेक्टर अने जिस्थित और खानी की क्वालिटी भी तोस्तों बहुत ही बहुत ही आद अच्छी है और इसका इंटिरियर है सीटिक अरेजिमेंट हो भी दोस्तों एक जब उल्दस्त अरेजिमेंट यह फूटल प्रदाम करता है इसकी सब्सक्राइब अच्छी है अभी अमने दोस्तों यहापको की पी ओपी कितनी शांदार है कितना शांदार इसका लाइटिंग अरेजिमेंट है और दोस्तों इसका सेटिंग अरेजिमेंट भी बहुत यादा बढ़िया है वेटर सर्विस भी दोस्तों बहुत ही अच्छी है जब आप इस होटल में आते हैं रेस्टोंट में आते हैं त दोस्तो हमने तो नौर्मल पानी ही महाया था क्योंकि हमें मिलर वाटर अच्छा नहीं लगता है यह दोस्तो देख सकते हैं कितना वेल डेकुरेटिड रेस्टोरेंट है कितना अच्छे से इसकी दिवारों को भी सजाया गया है एक से पिंटिंग लगाई गई है और उसको भी का एसास नहीं होगा अवराल दोस्तो यह रेस्टोरेंट कैस्ट कह सकते हैंек चीप एन्टिस्ट क्योंकि दोستो चार्सो रूपे के कि चार्सो से पांसो रुपे के प्रायस टैक में दो बंद्धे हैं हपर आराम से खाना खाष सकते हैं और दोस्तो जो खाने की क्वालिटी और और रेट तो दोस्तो इसके जहन भी लाई है कि दोस्तों हमारे टेबल पे प्लेट्स लग चुकी हैं है यह आप देख सकते हैं दोस्तों कि और हमारे गुड़िया मैंनु के साथ छेड़ जार्ड कर रहे हैं अब धोस्तों मैं आपको इसका मैंनु दिखा देता हूँ इसके rate chart क्या है यह आप देख सकते हैं दोस्तो menu तबा रेस्टोरेंट इंडियन चाइनीज एंड स्नेक्स और रोज यह देख सकते हैं दोस्तो बेवरेजिज, सेंडविच, सूप, चाइनीज, स्नैक बार ये सब चीज़ों के दोस्तो रेट है अगर आप इनको देखना चाते हैं दोस्तो आप इसको पोस्ट करके जूम करके देख सकते हैं इसके प्राइज अवराल दोस्तो ये बहुत ही जादा बढ़िया है आप मेरे कहने से यहां पर एक बार जरूर आईए और दोस्तो यहां पर आप सबसे पहले जब आएं तो आप किवल कड़ाई पनीर ओडर करें क्योंकि दोस्तो इनका कड़ाई पनीर बहुती जादा बढ़िया है हमने भी दोस्तों कड़ाई पनीरी ओडर किया है इस रेस और दोस्तों इन्होंने अप्स प्याज चट्टनी और अचार रख दिया हैं दोस्तों यहां पर यह प्रियोग कोस्ट रखते हैं जैसे कि आपने देखा ही है आजकल कुछ होटल प्याज के अलग से पैसे चार्ज करते हैं लेकिन यहां प्याज अनुपूर्ण से और अचार हमारी गुड़िया को इतनी भूख लगी है कि वो ऐसे ही पिलेट से चमस से खाने के एक्टिंग कर रही है बच्चों को दोस्तों भूख लगी जाती है सुबे से हमारे साथ हमारी एनिवर्सरी सेलिबरेट कर रहे हैं और परसांत तो खूख किया लेकिन शांत भी बहुत जाद रहे हमारा कड़ाई पनीर और नान आ चुके हैं यह कड़ाई पनीर इनोंने रख दिया है और नान भी रख दिये हैं दोस्तों इनका खड़ाई परी तुर्थिया था इस्पेशल होता है और नान के साथ तो दोस्तों मज़ाई आ जाता है लेकिन दोस्तों आप जब भी आए मेरी तरह वीडियो रिप्वर्णिंग में ना लग जाएं क्योंकि नान थंडी हो जाती है और थंडी होके हार्ड हो ज इसी चक्कर में हमारा खाना भी थंडा होता जा रहा है मेरे दिमाग में चल रहा है मन तो कर रहा है कैमरा साइड रख तो और प्रन नान विक के ऊपर टूट पड़ो लेकिन दोस्तों पलुक बनाना जरूरी है अब दोस्तों ज्यादा लेट ना करते हुए अब हम अपना खाना शूरू करेंगे और जल्दी से अपना डिनर खतम करेंगे दोस्तों आज जो कड़ाई पनीर बन के आया वो पहले जितने भी मने कड़ाई पनीर खाये थे सबसे जादा बेस्ट कड़ाई पनीर है और दोस्तो मज़ा आ गया है खाके दोस्तो आज कड़ाई पनीर इतना टेस्टी बना है कि आप ये मन लीजिए अगर मेरी दो रोटी की भुगती तो दोस्तो मैंने चार रोटी खाई है और दोस्तो कड़ाई पनीर की कॉंटिटी भी इतनी ज़्याद अच्छी थी कि हम दोनों ने बहुत अच्छे से खाया और साथ में साथ दोस्तो बच्चों को भी खिलाया दोस्तो फाइनली हमारा डिनर भी कंप्लेट हो चुका है इस तरह दोस्तो हमने तूरा दिन एंजोई करके निकाल दिया है और दोस्तो आज हमने पूरा दिन पता है नहीं लगा आज तो पूरा दिन हमने रोड पे निकाल दिया और रेश्टोरेट में निकाल दिया ओवराल दोस्तो हमने फूर ची आदा एंजोई किया पर अच्छे सब में एनिवर्शरी को सब्सक्राइब किया है हम बोलो कि अब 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 अपना दीनर खितम कर लिया है और हमाने के लिए जा रहे हैं अब आई अनिवर्शी को एच्छी तरीके से सलिप्रेट हो गई है ओके दोस्तों बगाई टिक क्या है वे ने